नमस्कार, हम लोगों ने इस जो नए जो हम लोग का ये प्रोग्राम शुरू हुआ है आजकल पे, उसको हमने tarkvitark का नाम रखा है, जिसमें कई मुद्दों पर, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर हम लोग विचार विमर्श करते हैं। और हम लोग ओपन है इसके बारे में, जो समाज के कई वर्ग से लोग जो आते हैं और उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो हम लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग है कि सारे तरह की विचारधारा इसमें इमर्ज करके सामने आए और उद्देश्य यह है कि उसका एक निष्कर्ष पर हम पहुंच पहुंचे। तो आज का जो विषय है जिस पर हम डिस्कशन करेंगे वो है, क्या freebies भारत के हित में है। freebies से मेरा मतलब है जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रेवड़ी की संज्ञा दी है। आपको याद होगा जब वो कुछ दिनों पहले एक रोड के उद्घाटन के क्रम में उन्होंने एक बात की चर्चा करी थी, बड़ा उन्होंने स्ट्राइक किया था कि अगर आपको रोड बनवाना है, अगर आपको ब्रिज बनवाने हैं, मतलब कि अगर आपको डेवलपमेंट करना है इस देश में, तो आपको ये रेबड़ी कल्चर से दूरी बनानी होगी। आप अगर इस तरह के छोटे मोटे मतलब लुभावने प्रलोभन में पड़ जाएंगे तो फिर देश का विकास संभव नहीं है। और प्रधानमंत्री के इस वक्तव्य से ही चारों तरफ का जो जो माहौल था वो गर्मा गया था। तो चलिए इसी चीज के ऊपर में आज बहस है, लेकिन सबसे पहले मेरा प्रयास होगा जो आज के इस इस डिस्कशन में हमारे साथ हैं, सबसे पहले जो हमारे सामने हैं Rajesh Kumar Singh. Rajesh Kumar Singh काफी मजे हुए पत्रकार हैं और इनके बारे में यही बता सकता हूं कि हम लोग दोनों साथ में भी बहुत दिनों तक काम किए सहारा में, और मैं व्यक्तिगत रूप से राजेश जी से इसलिए प्रभावित हूं कि इनका जो विट है, इनका जो इंटरप्रिटेशन होता है किसी चीज को समझने पर, जो इनकी एक जो जो एक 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 परख है वो विचित्र है, मतलब अद्भुत, सब लोगों से एक अलग उनका एक एक तरीका होता है चीजों को समझने का और प्रस्तुतिकरण प्रस्तुत प्रस्तुतिकरण तो इनका अनमोल होता है। इसलिए हम लोग जब भी इनसे मिलते थे तो किसी न किसी चीज के ऊपर में बात करते। अभी राजेश जी एक बहुत ही ख्याति प्राप्त मीडिया संगठन के साथ जुड़ा हुआ जुड़े हुए हैं, जिनका नाम है गुजरात समाचार। पता नहीं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है कि गुजरात समाचार का क्या इतिहास है। मुझे जब जानकारी मिली तो मैं खुद ही दंग रह गया कि ये जो जिस संगठन में राजेश जी काफी महत्वपूर्ण पद पर हैं, इनपुट एडिटर, उसका एक अपना गौरवशाली इतिहास रहा है। और एक जमाने में पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी भाई देसाई और सरदार वल्लभ भाई पटेल भी इस इस संगठन से मैंने उनका एक नजदीकी रहा है, जुड़े हुए रहे हैं। तो आज जैसे मैं कह रहा था, मेरी एक दूसरी जो आ, हम हमारे इस पूरे कार्यक्रम में जुड़ने वाली हैं, उनका नाम है ममता त्रिपाठी। अभी उनसे मेरी बात हुई थी दो मिनट पहले, उन्होंने कहा था कि उनके यहाँ थोड़ा नेट का प्रॉब्लम है, इसलिए वो क्षमा प्रार्थी थी। वो कह रही थी मैं दो तीन मिनट मुझे लग सकता है, हम लोग उनका इंतजार करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये मेरा अपना, मैं मेरी ये समझ है कि हम जिन जिनको भी गेस्ट को अपने यहाँ बुलाते हैं इस इस, इस डिस्कशन में पार्टिसिपेट करने के लिए, ये उनका टाइम हमारे लिए बहुत बहुत बहुमूल्य है, तो उनका आदर करना ये मेरा कर्तव्य है। मैं राजेश जी से सबसे पहले जो सवाल मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, ये आपने सुना होगा, आपको तो पता ही होगा कि जब ये कार्यक्रम हो रहा था, प्रधानमंत्री ने कहा कि रेबड़ी कल्चर से आपको दूरी बनानी होगी, तो हम सब जान रहे थे कि उनका जो इशारा था, उनका जो आक्रमण था, और कोई नहीं अरविंद केजरीवाल था। अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री, और अरविंद केजरीवाल एक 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 अद्भुत कैरेक्टर हैं। उनको मैं हमेशा बोलता हूं, जब भी उनके बारे में बोलता हूं तो उनको मैं हमेशा कहता हूं उनको अंडरमाइन मत कीजिए। अब आप ग्राफ उठा के देखिए अरविंद केजरीवाल का और बाकी किसी भी राज राजनेता का, जिस तरह का ग्रोथ हुआ उस व्यक्ति का, देखते ही देखते दिल्ली का मुख्यमंत्री, देखते देखते पंजाब में के का, का पूरे शासन पर कब्जा, और अभी वहां पे गुजरात में ताल ठोक रहे हैं। तो अरविंद केजरीवाल ने जो जवाब दिया था और उन्होंने चैलेंज किया था कि ये जो पूरा रेबड़ी कल्चर है, अगर आपको लग रहा है कि हम जो फ्री बिजली दे रहे हैं गरीबों को, अगर हम मुफ्त में शिक्षा की व्यवस्था कर रहे हैं जिसमें कई लाख लोग, मतलब सरकारी स्कूल, मैंने प्राइवेट स्कूल छोड़ करके मेरे यहाँ चले आए हैं, या जो मैंने जो जो क्लिनिक का व्यवस्था कर रखा है, अगर ये freebies है तो आप इस पर नेशनल डिबेट कीजिए, और अगर ये freebies है तो और भी सवाल पूछ रहे थे, तो मैं इस पूरी चर्चा में क्या जो सवाल है, पहला महत्वपूर्ण सवाल है, जो देश की स्थिति है, देश की जो आर्थिक स्थिति है, क्या freebies जिसको प्रधानमंत्री कह रहे थे, देखिए प्रधानमंत्री कोई मामूली प्रधानमंत्री नहीं है, प्रधानमंत्री जब किसी चीज की, की बात पर टिप्पणी करते हैं उसको गंभीरता से लेने की जरूरत है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। इसलिए मैं चाहता हूं कि सारे पक्ष को मतलब अपने सामने रखते हुए राजेश जी आप क्या सोचते हैं, क्या इस देश के हित में है freebies?
भोला नमस्कार। आपसे पहली बार वीडियो के माध्यम से बातचीत हो रही है। आप हमें आपका बहुत सानिध्य मिला था, हम लोग जब आपसे चर्चा करते रहे, और आप एक विशाल बरगद की तरह हैं हम लोगों के लिए।
लेकिन हमारा सौभाग्य है कि आज आपसे इस विषय पर बात कर रहे हैं। मैं छोटी सी अपनी राय रखना चाहता हूँ कि बिल्कुल आपने सही कहा कि ये चर्चा तब प्रकाश में आई जब प्रधानमंत्री ने इशारा किया एक खास दल को, यानी इनडायरेक्ट रूप से आम आदमी पार्टी को गुजरात चुनाव को लेके। बिजली सब्सिडी की शुरुआत दिल्ली में हुई थी, दिल्ली सरकार ने की थी, अरविंद केजरीवाल ने किया था। लेकिन तब तक हम लोग अब तक लगता है कि तीन चार साल बिजली सब्सिडी ले चुके हैं, लेकिन ये चर्चा में उतनी प्रखरता से या उतनी मजबूती से नहीं आया था जो इस गुजरात चुनाव में आया। ये गुजरात चुनाव में तब आया जब गुजरात में जाकर सेम फॉर्मूला पे अरविंद केजरीवाल दिल्ली की तर्ज पर कहने लगे कि हम आपको 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, हम आपको एजुकेशन, हेल्थ, इन पे उन्होंने तो प्रधानमंत्री ने इशारा किया कि हम इंफ्रा में फिर हमें दिक्कत होगी, हम इंफ्रा नहीं दे पाएंगे इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके। उसके बाद ये राष्ट्रव्यापी एक डिबेट का रूप लिया। पहली बार freebies होता क्या है, ये वर्ड क्या है, क्या दुनिया के और देश करते हैं कि नहीं करते हैं, सब्सिडी क्या है, रेबड़ी क्या है। कहा जाए तो तीनों शब्द जो हैं, सब्सिडी, रेबड़ी और freebies, ये पर्यायवाची शब्द हैं एक दूसरे के, एक दूसरे से लिंकेज है। सबसे पहले हिंदुस्तान में या दुनिया में सब्सिडी की शुरुआत हुई थी, और सब्सिडी की शुरुआत इसलिए हुई थी कि जो भी वेलफेयर स्टेट थे, वेलफेयर कंट्री थी, जो पब्लिक को जब हम कोई गवर्नमेंट स्कीम लॉन्च करती है और वो स्कीम वहां तक नहीं पहुंच पाती है, कॉमन जो गांधी के लोग जिन्हें आप बोलते हैं, जो बिल्कुल अंतिम पायदान पर बैठे लोग हैं, जो भारत के गाँव में बैठे गरीब लोग हैं, तो क्या होता था कि इनके माध्यम से हम वो सब्सिडी के माध्यम से पीडीएस हमने शुरू किया, हम चावल को पहुंचाना शुरू किया पहले पीडीएस के माध्यम से। फिर हमने क्या किया कि साउथ इंडिया के लोग, दक्षिण भारत के लोग दो रुपये किलो चावल देने लगे। के का मिड डे मील आपको याद होगा जो पिछली सरकारों ने शुरू किया था। बेसिकली मिड डे मील की शुरुआत पिछली सरकारों ने किया देशव्यापी, लेकिन ये के कामराज की योजना थी। के कामराज उस समय की थी, उस समय साउथ में जब कहा जाता है, कहानी है इसके साथ, तो हम लोग तो छोटे पत्रकार हैं उस समय का, लेकिन लोग बताते हैं कि के कामराज जब रेलवे के फाटक से क्रॉस कर रहे थे तो उनकी गाड़ी को कुछ देर रुकना पड़ा, तो वहां कुछ बच्चे खेल रहे थे और स्कूल का टाइम था, तो उन्होंने जाके उन बच्चों से पूछा कि भाई तुम लोग स्कूल क्यों नहीं गए? तो उन्होंने कहा कि अभी घर में मम्मी खाना बना रही है, खाना नहीं था, कुछ इससे बोला। तो उन्होंने कहा कि क्यों नहीं हम स्कूल में इन चीजों को ले जाएं ताकि वो बच्चे जाएं, और वो योजना सफल हुई। आज योजना मूर्त रूप देख रहे हैं, बड़ी बड़ी पार्टियां सब दावा कर रहे हैं कि हम मिड डे मील को सफल बना रहे हैं या सर्व शिक्षा अभियान के साथ इसको हमने जोड़ दिया। तो देखना अब ये होगा कि क्या इसका इकोनॉमिक एजेंडा है या वोट या वोटर्स का एजेंडा है या इलेक्शन एजेंडा है। ये डिबेट यहाँ पे है कि कई तो इकोनॉमिस्ट, कई इकोनॉमिस्ट के क्या राय है, जो एक्सपर्ट है इकोनॉमी के, वो मानते हैं कि इकोनॉमिक्स में इस तरह का कोई शब्द का चलन या प्रचलन या उच्चारण है ही नहीं कि रेबड़ी, सब्सिडी, ये इकोनॉमिक एजेंडा नहीं हो सकता। उनका मानना यह है कि अगर गवर्नमेंट जो स्कीम चलाती है और गवर्नमेंट जो टैक्स कलेक्ट करती है जीएसटी के माध्यम से या जैसे भी करती है, maximum fund government state government को अपने टैक्स से निकाल के देती है। गवर्नमेंट अपने सारा पैसा गवर्नमेंट का है, चाहे वो एजुकेशन में लगे, चाहे वो हेल्थ में लगे, चाहे सब्सिडी में लगे, जहां भी freebies लोग दे रहे हैं, उन्हीं पैसों को स्टेट गवर्नमेंट जब इस्तेमाल कर लेती है या उसको अपने एजेंडे के हिसाब से सजाती है तो लोग कहते हैं कि वो freebies है। आप मामला ये है, जब आप मार्केट से बात करेंगे, आप मार्केट मतलब इकोनॉमिक्स मार्केट जो है, मार्केट कहता है कि डिमांड सप्लाई का सारा खेल है। आपको ये स्कीम लागू करते हैं, वो स्कीम वहां तक नहीं पहुंच पाती है, तो क्या करते हैं कि आप दूसरा बूस्टर योजना शुरू करते हैं कि भाई इस माध्यम से दूसरे तरफ से दो, अब इसको दूसरे तरफ से दो, तो ये होता है। तो कहने कहने का है अब तक जो
बहुत बहुत अच्छे हाँ, बहुत अच्छा राजेश जी, जो जिन चीजों के बारे में कहा, खास करके आपने जो जब आप बता रहे थे कि सबसे पहले ये जो मिड डे मील की जो योजना है वो सबसे पहले तमिलनाडु में कामराज नदार ने शुरू किया था, और इसका जिक्र मैं देखा था हरिवंश जो अपने <clears throat> Prabhat Khabar के जो संपादक और अभी राज्यसभा में मेंबर हैं, उन्होंने एक लेख लिखा था, बहुत अद्भुत, तभी मैंने उसकी चर्चा देखा था। जहां तक freebies का सवाल है और सब्सिडीज का सवाल है, सारे अर्थशास्त्री आप पढ़ेंगे उसमें तो देखेंगे, इस पर जब बहस शुरू हुई थी तो कई इस पर देखिए, freebies जो है, जो जैसे आपने एकदम सही सवाल उठाया कि freebies का मतलब वो होता है कि पॉलिटिकल गेन के लिए जब आप कुछ किसी को प्रलोभन देकर के कि आप लैपटॉप और ये देकर के इमीडिएट गेन कर दिया, उसका करके आप उसके ओपिनियन को बदल रहे हैं। लेकिन जो सब्सिडीज है, सब्सिडीज का जो सवाल है, इस पर बहुत बहस हुआ है, और ये वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट है। वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट का मतलब ये होता है कि जो सरकार है, चाहे कहीं की भी सरकार हो, अगर वो वेलफेयर स्टेट है, उसकी कल्पना इसीलिए की गई है, उसकी जो अवधारणा है कि आप चूंकि लोगों को पूरी तरह से रोजगार मुहैया नहीं करवा सकते हो, अगर आप इंश्योर नहीं कर सकते हो उसको दूध जो रोटी की व्यवस्था हो, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि अगर उसको रोटी नहीं मिला, अगर वो उसको बचाने के लिए वो एक, एक, एक मामूली जीवन जी सके, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसको मदद कीजिए। इसीलिए पूरे हिंदुस्तान में जब हमारे यहाँ सरकार बनी, हमारे जो किसानों को जो सब्सिडीज की जो व्यवस्था, जिसमें बहुत विरोध हो रहा है, पूरे जितने अर्थशास्त्री है, वी के आर वी राव लोग को लेकर के एक एक आदमी को बता रहा हूँ, सब लोग कहते हैं आपको टैक्स बेस, बेस बढ़ाना है तो आपको किसानों के ऊपर माने फार्मिंग को टैक्स लगाना होगा। तो खैर जो एक freebies भी है, तो freebies का मतलब ये होता है, और, और जो, जो मैंने कहा कि सब्सिडीज है, सब्सिडीज की जो व्यवस्था की गई, आप देख लीजिए सब्सिडीज में जिससे जब चर्चा हुआ, हुआ था मनरेगा के ऊपर में, और मनरेगा का विरोध हो रहा था, लेकिन उसका जो, उसकी जो प्रासंगिकता है अंत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था पार्लियामेंट में कि मैं डंके की चोट पर बोल रहा हूँ कि जो कांग्रेस ने गड्ढा खुदवाने का काम कर रहा उसको मैं चालू, मैं उसको रोक नहीं रहा हूँ, लेके चलूँगा। चूँकि जान रहे हैं कि किसानों का जो था, खैर वो तो एक दूसरा मतलब उसके पूरे डिस्कशन का आयाम है। लेकिन जितने अर्थशास्त्री कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि कुछ बेसिक चीज़ें हैं कि अगर आप, जैसे आपने कहा ना सही में कि जो हम दे रहे हैं, राशन कार्ड दे रहे हैं और गेहूँ दे रहे हैं, वो कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं। लेकिन ये लैपटॉप और सी रंगराजन ने जो कहा था एक डिमार्केशन करना चाहिए, तो आपका वो पॉइंट बहुत ही अच्छा था जो आपने कहा कि ये पॉलिटिकल गेन गेन के लिए जो आप कर रहे हैं। लेकिन जो दूसरा सवाल मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि जब ये पूरा डिबेट शुरू हुआ था तो अरविंद केजरीवाल ने चैलेंज किया था, जो मैंने पहले कहा, उन्होंने कहा कि आइए आप नेशनल डिबेट कीजिए कि हम कि हम जो शिक्षा और और बिजली गरीब आदमियों के लिए दे रहे हैं उसको आप freebies कर रहे हैं, और आप जो बड़े बड़े उद्योगपतियों को जो आपका वेव ऑफ़ कर दे रहे हैं किसके नाम पे कि इस पे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना है, डेवलपमेंट होगा है, होना है, उस पे आपका क्या कहना है जो अरविंद केजरीवाल का जो काउंटर अटैक था?
बिल्कुल आपने सही कहा, वही कि गवर्नमेंट जो कॉर्पोरेट टैक्स में अगर आप इंडस्ट्रियलिस्ट को छोड़ते हैं तो क्या वो एक तरह से फ्री बीज हुआ? लेकिन वहाँ आप तर्क देते हैं कि इससे हमारा रोजगार बढ़ेगा, हमारा ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगा। लेकिन हम अगर वही नीतीश कुमार अगर बिहार में लड़कियों को साइकिल बांटते हैं, यूनिफॉर्म बांटते हैं, तो वो भी तो हम कहीं ना कहीं ह्यूमन एम्पावरमेंट कर रहे हैं, हम गर्ल एजुकेशन को एम्पावर कर रहे हैं। तो आप इसके कई पहलू हैं। अगर वही एसपी और बीएसपी लैपटॉप बांटती है, वो फोन, मोबाइल फोन बांटती है, या स्कूल के और कई बच्चों को एम्पावर, तो कह, उनका कहना मानना है कि हम उन वंचितों के लिए काम कर रहे हैं जो वहां तक जिनको नहीं मिल रहा है, हम वो एजुकेशन को कर रहे हैं। अब आप देखें सर्व शिक्षा अभियान एजुकेशन मिनिस्ट्री का बहुत बड़ा अभियान है, ऑल ओवर इंडिया चलता है, क्या हम उसमें पैसा नहीं देते हैं? वो पैसा क्या कस्तूरबा इस जैसे स्कूल में, कस्तूरबा गांधी स्कूल में नहीं जाता क्या? उससे मुफ्त का एजुकेशन नहीं मिल रहा है, एजुकेशन और भोजन नहीं मिल रहा? तो सवाल ये है कि इसको एक बड़े दायरे में देखना होगा कि क्या वेलफेयर, हम धीरे धीरे क्या हो रहा है इन दिनों वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट था हम उसी को डाइल्यूट कर रहे हैं। उसको डाइल्यूट करें तो हमें लग रहा है कि ये हुआ। वही पॉलिटिकल पार्टी अगर चुनाव में साउथ, अगर साउथ की बात करें तो दो रुपये किलो चावल, के कामराज का मिड डे मील योजना, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी सोने का चेन बांट रही है, वो आपको पैसे बांट रही है, शराब बांट रही है, तो क्या वो फ्री बीज नहीं है? वो भी वो भी है। सो डायरेक्ट हमें, हमारा कहना है देश के हर तबके के लोग कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट इससे इनका लाभ ले रहे हैं। और एक कहिएगा कि हमें पसंद है और दूसरा हमें नहीं पसंद है, ये तो नहीं हो सकता है। या तो इसको इकोनॉमिक एजेंडा देखिए, आप चुनाव आयोग जो अभी आपने सुना होगा, चुनाव आयोग ने अभी आलोचना की थी कि भाई ये गलत हो रहा है, हम लंका की स्थिति में पहुंच जाएंगे। चुनाव आयोग उस समय क्यों नहीं देखती है जब इलेक्ट्रॉल बॉन्ड लेती है? तो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड किसने लाया है?
हाँ।
इलेक्ट्रल रिफॉर्म के नाम पे इलेक्ट्रल बॉन्ड लाया है, जिससे बड़े बड़े जो बड़े बड़े लोग हैं वो इनडायरेक्ट रूप से पार्टी फंड करते हैं।
उसको कोई नहीं देखा, वो फंड कहाँ जा रहा है, वो भी तो चुनाव में इस्तेमाल हो रहा है, वो भी तो एक तरह से freebies है। सो इसको छोटे दायरे में कि आपको किसी एक स्टेट में नहीं सूट कर रहा है तो आप कहिए कि ये गलत है, दूसरे स्टेट में सूट कर रहा है तो कई बीजेपी राज्य हैं, कई बीजेपी राज्य हैं जहां पे कई तरह की योजनाएं चल चल जाती।
हाँ यह मैं यही सवाल मैं यही सवाल आपसे पूछना चाह रहा था कि क्या कोई ऐसी पार्टी है या कोई सरकार ऐसा है जो जो दावा कर सकता है कि नहीं हम freebies नहीं दे रहे हैं? आपकी नजर में भाई देखिए, आपको हमसे ज्यादा तजुर्बा है पत्रकारिता का, आप रोज फील्ड में रह रहे हैं। हमने जो एक चीज को हमको शुरू में कहना चाहिए था कि हमने जो दो लोगों का सिलेक्शन किया, आपका और ममता जी का, कि मैं इंतजार कर रहा हूं, वो थोड़ा उनको लगता है लेट हो रहा है। मैं इसलिए किया था कि हम यंग जनरेशन की बात को सुने। हम लोग जो किताब में पढ़ के कि वेलफेयर स्टेट और सी रंगराजन क्या कह रहे हैं और और जीन रीज क्या कह रहे हैं, वो लोग भी फिल्म है। लेकिन मैं चाहता था कि जो रोज जी जीन रीज तो फिल्म में है, लेकिन जो पत्रकार हैं जो रोज लोगों से मिल रहे हैं, जो पॉलिटिशियन से मिल रहे हैं, जो पूरे स्कीम के ऊपर में बात कर रहे हैं, इंटरव्यू ले रहे हैं, तो इसलिए मैंने सोचा था कि उन लोगों को से बात किया जाए जो हमको और भी एडिशनल इंफॉर्मेशन दे सके। तो आपसे जो सवाल है, क्या आपको कोई सरकार या कोई स्टेट का की सरकार हो या कोई पार्टी जो दावे के साथ कह सकती है कि मैं freebies में इन्वॉल्व नहीं हूं, मैं मैं इस तरह का कोई स्कीम नहीं ला रहा हूं, आपकी नजर में कोई एक पार्टी का नाम लीजिए या कोई सरकार?
ऐसा कोई दल, ऐसा ऐसा कोई दल नहीं है।
नहीं।
हमाम में सारे लोग नंगे हैं। अगर आप देखेंगे तो कोई इंदिरा अम्मा के नाम पे कैंटीन चला रहा है, कोई बिजली सब्सिडी दे रहा है, कोई अपने वो जो सब्सिडी घर तक पहुंच रहा है उसमें मुख्यमंत्री यहाँ तक कि कुरियर वाले में लिफाफा में अपना फोटो चिपका दे रहे हैं, वो श्रेय लेना चाहते हैं उसको ले।
हाँ हाँ।
तो आप साउथ से नॉर्थ तक, अब ये साउथ में तो बहुत पहले से चलन था ये कि इनडायरेक्टली उनको बेनिफिट वोटर को करते थे उनके बदले में। अब नॉर्थ में काफी, अभी दिल्ली में एमसीडी चुनाव चल रहा है, आप देखें एमसीडी चुनाव की क्या हालत है, क्या उसमें नहीं वो राशन के दुकानों से सामान लेके या फिर चुनाव में किस तरह से प्रलोभन दिया जाता है उसका जीता जागता नमूना है। सो ऐसी कोई पार्टी ऐसा दावा, हाँ लेकिन ये बात तय है कि ये इस मामले को एक बड़े दायरे में सोचने की जरूरत है जो चुनाव आयोग से शुरू होगा, चुनाव आयोग से शुरू होगा, चुनाव फंडिंग, चुनाव खर्चे, तमाम चीज लेते लेते नीचे आएंगे। हम तो हम, हम ये कह रहे हैं कि आज एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर की बात करें, जहां की भारत सबसे ज्यादा कमजोर है और इधर प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बहुत सारे काम किए गए हैं कि एजुकेशन को थोड़ा ठीक किया जाए और हेल्थ को। आयुष्मान भारत योजना ये क्या है? ये फ्री भी रेवरी सब्सिडी से क्या इसको आप जोड़ के नहीं देखेंगे? आयुष्मान भारत योजना तो वही है जो हम चला रहे, कई चीज हम चला रहे हैं उसमें। हेल्थ सेक्टर को मजबूत, कोविड में जितना भी हमने स्कीम लिया, क्या वो एक तरह का तो freebies ही था उस समय, क्योंकि हमारा इंफ्रा कमजोर था। जहां जहां सरकारें अभी तक कुछ काम नहीं कर पाई है, जहां इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम नहीं हुआ है, जहां हम लोगों तक पानी नहीं पहुंचा पाए हैं, लोगों तक बिजली नहीं पहुंचा पाए हैं, लोगों तक सड़क नहीं पहुंचा पाए हैं, वहां तो आप इनडायरेक्ट माध्यम से जाते ही हैं।
आप मनरेगा क्या है, मनरेगा में क्या, क्या आउटपुट है? लेकिन हम एक रोजगार सृजन का माध्यम मानते हैं, मानते हैं इससे इकोनॉमिक ग्रोथ होता है। सो इकोनॉमिक ग्रोथ से freebies और रेबड़ी को जोड़ के देखा जाना चाहिए या नहीं देखा जाना चाहिए, इकोनॉमिस्टों की क्या राय है, वो तमाम चीजों को एक समग्र रूप में देखने की जरूरत है। किसी पॉलिटिकल पार्टी की सीधे तौर पे आप आलोचना नहीं कर सकते हैं। बिहार में ये स्कीम तो बिहार में बहुत दिनों से चल रही थी, नीतीश कुमार सारे स्कूल के बच्चों को साइकिल, यूनिफॉर्म और तमाम चीजों देते थे। उस समय तो freebies की बात नहीं हुई, क्योंकि हम, हाँ, हमारा आज भी भारत का तकरीबन 40% तबका पिछड़ा हुआ है और इसीलिए हम सारा कुछ इनडायरेक्ट करते हैं। हम कुछ एक वर्ग को लैपटॉप दे देते हैं हाथ में, कुछ को हम मोबाइल दे देते हैं, कुछ महिलाओं को। अभी अरविंद केजरीवाल ने गुजरात में घोषणा की थी कि हम महिलाओं को पहले दिन से हजार रुपए हम उसके अकाउंट में देंगे। हम कह रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी ने एक विराट घोषणा की थी, आपको याद होगा लाल किला से।
अच्छा ये गुजरात गुजरात की बात आप जब कहे तो हमको दिमाग में एक चीज समझ में आ रहा था कि गुजरात गुजरात तो कंपेरेटिवली समृद्ध स्टेट है। गुजरात के बारे में जो हमारी जानकारी है तो वो समृद्ध स्टेट है। उसमें जब अरविंद केजरीवाल जा करके और कह रहे हम freebies दे, इस तरह की चीजों को देंगे। और कल मैं एक कार्यक्रम देख रहा था, इस पर मैं थोड़ा, चूंकि आप गुजरात समाचार से जुड़े हुए हैं और गुजरात के चप्पा चप्पा का इंफॉर्मेशन आपके पास है, मैं कल एक डे, डेटा देख रहा था, मैंने कहीं शेयर भी किया है जब हम अपने कार्यक्रम में, जब वहां पर देख गुजरात के बारे में, तो गुजरात आज से डेवलप नहीं है, पहले से ही डेवलप रहा, उसका इतिहास पढ़ेंगे। और अब तो नरेंद्र मोदी के प्रधान पच्चीस सत्ताईस साल में ये पूरे रिजीम में जब से चीफ मिनिस्टर रहे वहां से, तो गुजरात मॉडल गुजरात मॉडल तो आ, काम कर रहा है, चारों तरफ लोग इसकी चर्चा हो रही है और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है। गुजरात की जो आ, का जो आ, जो डेवलपमेंट हुआ है इससे किसी से छुपा हुआ नहीं। लेकिन ये जो डेवलपमेंट है गुजरात का, ये मुझे बात आपसे मैं पूछने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि जब अरविंद केजरीवाल जाकर के वहां भी freebies की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब वहां भी इस तरह का तबका है जो कि जो कि freebies के लिए मतलब लालायित है। और खास करके तब जब मैं किसी कार्यक्रम में देख रहा था कि उसमें यह कहा गया कि गुजरात का जो डेवलपमेंट, आप उसका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जिसको कमर सेन और पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट ने कहा कि एक ऐसा इंडेक्स है जिसमें आर्थिक स्टेटस को नापा जाता है और वहां पे मिलने वाली स्वास्थ्य की सुविधाओं का भी असेसमेंट होता है और लिटरेसी रेट, ये तीन पक्ष, इकोनॉमी, लिटरेसी रेट और हेल्थ हेल्थ सिस्टम, तो ये जो तीन चीजों का मिला जुला कर जो इंडेक्स बनता है उसी से डेवलपमेंट का लेखा जोखा होता है। और आज पूरे अंतर्राष्ट्रीय जितने संगठन है, चाहे यूनाइटेड नेशंस की भी कोई संगठन हो या बाकी कोई संगठन हो, सब इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उसमें जब मुझे पता चला कि गुजरात का जो पोजीशन है वो टॉप टेन स्टेट्स भी नहीं है। मैं जब देखा विकिपीडिया में 1920 का डेटा तो मुझे आश्चर्य हुआ, सॉरी ट्वेंटी का डेटा है, दो साल पहले का, कि आप दस क्या इक्कीसवां बाईसवां पोजीशन पर है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का मतलब इकोनॉमिकली बहुत डेवलप हो सकता है, लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में और बाकी चीज़ों के क्षेत्र में वो नहीं है। तो क्या कहीं ये कारण तो नहीं, अरविंद केजरीवाल इस बात को समझ गए हैं, इसलिए वो सब्सिडीज की बात वहाँ पे कर रहे हैं। आप क्या सोचते हैं इसके ऊपर?
गुजरात एक समृद्ध स्टेट के रूप में फूलदास शुरू से ही इनका चला आ रहा है और लोग ऐसा मानते भी थे। लेकिन गुजरात जो आप देखते हैं, गुजरात मॉडल और गुजरात जो मैं समझता हूँ, वो अर्बन एरिया में ज्यादा दिखता है गुजरात मॉडल। जहां तक सौराष्ट्र की बात है और गुजरात के जो ग्रामीण इलाके हैं उसमें सबसे ज्यादा अरविंद केजरीवाल सफल रैली के कर चुके हैं। इनके रैलियों की भीड़ जब आप देखते तो काफी लोग इन्हें सिर्फ ये सुनने के लिए आते थे कि दिल्ली में क्या-क्या फ्री मिलता है, और लोग प्रभावित होकर कहते थे कि एक मौका इन्हें दो और ये दो। हालांकि रिजल्ट क्या होगा वो आगे देखना होगा, लेकिन इनकी रैली में जो भीड़ और लोग जो सुनने के लिए आते थे, खासकर सौराष्ट्र एरिया में जो अरविंद केजरीवाल जो फेमस थे या जो उनके सीएम कैंडिडेट हैं, वो जिस एरिया से आते हैं, जहां से आते हैं, वो एरिया काफी अरविंद केजरीवाल को दिलचस्पी से सुनते थे।
हाँ हाँ।
अब वो वोट, हालांकि वो चूंकि मोदी को, नरेंद्र मोदी को अपना लोग मानते हैं और अपनी अस्मिता से जोड़ के देखते हैं, तो वोट देते वक्त उनका, लेकिन इन मामलों में और इनको सुनने में उनकी दिलचस्पी उतनी ही ज्यादा थी कि खास के ग्रामीण एरिया में। तो सवाल ये है कि लेकिन आप गुजरात को, आप गुजरात मॉडल की बात करते हैं, लेकिन आप गुजरात का एक पहलू और देखेंगे ना, तो जो उनका जो घाटा है, राजस्व घाटा या जो कहिए कर्ज, जो उनका बजट, जो स्टेट पे कर्ज है, वो काफी कर्ज है। उन्होंने बहुत सारे स्कीम चलाया, बहुत सारे स्कीम को वो किया, लेकिन उनका स्कीम गांव तक पहुंच पाया कि नहीं पहुंच पाया, इसका कोई खास पैमाना आज तक निकला नहीं कि भाई आप वहां तक पहुंच पाए कि नहीं। वो गुजरात ने निश्चित तौर से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में काफी विकास किया, गुजरात के व्यापारी वर्ग बहुत खुश हैं। लेकिन आप जब रूरल ग्रामीण एरिया में जाएंगे तो कहीं ना कहीं लोगों लोगों को लगता है कि अभी भी लोग वही ट्रेडिशनल चीजों से जुड़े हुए हैं, वो कर रहे हैं। तो एक
अच्छा, एक चीज, एक चीज और, एक बाबा, एक चीज और आप ही बताइए मुझे, दो सवाल मैं पूछूंगा सबसे बारी बारी। सबसे पहले जो टैक्स पेयर्स का कंप्लेन है सब्सिडीज के ऊपर में, टैक्स पेयर से मतलब है कि जो बहुत बड़ा आ, मतलब बिजनेसमैन नहीं है, जो आम आदमी नौकरी कर रहा है, हम आप जैसे लोग कि हम जॉब करते हैं, आठ घंटा ऑफिस में काम करते हैं, जो हमको सैलरी मिलती है, तो इनका ये कंप्लेन है कि जो मेरा टैक्स है उसी पैसे का इस्तेमाल ये सब्सिडीज में हो रहा है, जिसको कि लोग अपने पॉलिटिकल गेन के लिए बांट रहे हैं गरीबों में और अपना वोट ले रहे हैं। तो उनका ये जो क्लेम है, इसको, इस पर आपका क्या टिप्पणी है? मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि जो टैक्स पेयर्स हैं वो तो ठीक है, उनका कंप्लेन तो समझ सकता हूं, लेकिन क्या वो अपनी जिम्मेवारी नहीं समझ रहे हैं कि समाज में जो कुछ जो पिछड़े लोग हैं जिनके लिए व्यवस्था की गई है, अब इसका दुरुपयोग हो रहा है, उसमें मैं नहीं कुछ कर सकता हूं, तो क्या उन उसके ऊपर में उन, उन क्यों नहीं उसको नजरअंदाज कर दे रहे हैं? मैं tax payer, exclusively tax payer की बात कर रहा हूं, मिडिल क्लास।
आए दिन जब भी आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर करेंगे या आप सड़क पर सफर करेंगे, इस तरह का छोटे छोटे डिबेट आपको सुनने को मिलेगा कि हमारे पैसे से ये हो रहा है, हम वो पैसे देते हैं, हमारे पैसे से यहाँ हो रहा है वो। लोगों में एक अवेयरनेस आई है। ये बात सच है कि लोग अब खुल के टैक्स दे रहे हैं, टैक्स की चोरी कम हुई है। जितने लोग टैक्स के दायरे में हैं, कमोबेश जब से डिजिटलाइजेशन हुआ है तो उसका लाभ सरकार को मिला है कि टैक्स कलेक्शन सबसे ज्यादा हो गया है। चाहे जिस फ्रंट पे देखें, जीएसटी देखें, इनकम टैक्स देखें, सब पे हो रहा है। तो लोगों को लोगों को एक अवेयरनेस आया है, क्योंकि कुछ तो सरकारों ने भी काम किया, सरकारों ने बताया आप अगर टैक्स नहीं देंगे तो हम सही से डेवलपमेंट नहीं कर पाएंगे। तो ये सच है कि लोगों के मन में कहीं ना कहीं एक दर्द होता है कि हमें पैसे, चूंकि सबसे ज्यादा जो सफर मिडिल क्लास कर रहा है, जो सैलरी पैसा लोग हैं, उनको आप एक, एक नियमित सैलरी देते हैं और उसमें टैक्स काट लेते हैं, तो वो बेचारा एक लिमिटेशन में रहता है, लिमिटेशन में जीता है, लिमिटेशन में काम करता है, तो उसे कहीं ना कहीं एक अंदर से दर्द होता है कि भाई मैं, मेरे पैसे से सारा वो चीज हो रहा है, फ्री भी डेवलपमेंट के नाम पे लिया जा रहा है। कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी ने जब इस बात की चर्चा की थी, अगर आप इस तरह की काम करोगे तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक नहीं कर पाओगे, तो उसके उनके पीछे उन्हीं लोगों को एक तरह से समझाना था कि मैं जो आपका पैसा लेके वो इंफ्रास्ट्रक्चर में लगा रहा था, जो सड़कें बन रही थी, पुल बन रहे हैं, हॉस्पिटल बन रहे हैं, जो भी हो रहा है, सो वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी भी समझा रहे थे। एक दर्द तो है मिडिल क्लास को कि हम एक ईमानदारी से टैक्स पे करते हैं और उस टैक्स को जो है लोग चुनावी एजेंडे में इस्तेमाल करते हैं। चुनावी एजेंडे में उनको है कि आप वोटर्स को लुभाने के लिए या आप फिर इलेक्शन एजेंडे में अपना जहां फिट होता है उस तरह का स्कीम को आप लॉन्च कर लेते हैं। ये कहीं ना कहीं बात है। लेकिन कुछ लोगों का ये भी मानना,
एक हाँ हाँ प्लीज,
लेकिन कुछ लोगों का फुलदा ये भी सोचना है कि चलो इस माध्यम से भी कम से कम वो लोग जिनके वो आज तक जो वंचित थे वहां तक तो फायदा जा रहा है, कम से कम इसी बहाने से, चुनाव के बहाने से ही आप उसको घर में चावल पहुंचा देते हैं, तो चावल तो पहुंच गया उनके घर में, चाहे वो, वो व्यवस्था, लैपटॉप जो कभी सोच भी नहीं सकता था वो, उनके बच्चे को अगर आपने लाइन में खड़ा करके लैपटॉप बांट दिया तो उनको लगता है कि लैपटॉप एक, और आप ऑनलाइन की बात करते हैं, डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, तो डिजिटल इंडिया का जो इंफ्रा होना चाहिए, जो लैपटॉप होना चाहिए, जो मोबाइल होना चाहिए, वो तो वहां तक पहुंचना चाहिए।
एक और महत्वपूर्ण सवाल है, मुझे बार बार जो ये <clears throat> टैक्स पेयर लोग जो बात करते हैं खास करके, और वो उनका जो जो लोग खास करके सब्सिडीज के विरोधी लोग हैं, उनका ये मानना है, वो ये कहते हैं कि इन लोगों को आप मुफ्त में बिजली दे करके, मुफ्त में शिक्षा दे करके, मुफ्त में दवाई का, स्वास्थ्य की व्यवस्थाओं का इंतजाम करके जो आप दे रहे हैं, या जो बिहार जैसे स्टेट में, उत्तर प्रदेश स्टेट में आप साइकिल दे रहे हैं, आप आप लैपटॉप दे रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं उसको पोल्यूट कर रहे हैं। मैंने उसका जो एंटरप्रेन्योर स्किल है, जो कहा जाता है ना कि अगर आप <coughs> आप कठिनाई में रहेंगे, अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं, आप में कमी है तो आप कुछ रास्ता निकाल लेंगे। तो आपका जो वो जो स्पिरिट है डेवलप खुद से अपने आप को इमर्ज करने का मतलब खुद अपने आप कुछ पैदा करने का, आपकी जो क्रिएटिविटी को हम उसको मतलब भोथरा कर रहे हैं। ये एलिगेशन को आपके ऊपर आपका क्या कहना है? जो जो उनका कंप्लेन है कि आप इस तरह से उनकी आदत खराब कर रहे हैं आप। आप ये तो कभी नहीं कुछ कर पाएँगे वैसे ही रह जाएँगे, आजीवन लेते रह जाएँगे। तो सब्सिडीज कब तक देते रहे? मैंने आप सॉरी freebies और वही उसी तरह का सवाल सब्सिडीज पर हो रहा है। आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि देश में, जिसे मैंने पहले कहा, बहुत बड़े अर्थ, कई ऐसे अर्थशास्त्री हैं। मुझे तो मैंने कहा कि सिर्फ़ एक बीकेआरबी राव को लेकर के बाकी सिर्फ़ सब लोग इतना ही बोलते रहते हैं। उनकी अब ये इस बात पर ज़ोर दे रहे हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन एक एक को आप केयरफुल पढ़िए कि ये जो एग्रीकल्चर है वो भी टैक्स के इसमें आना चाहिए, क्योंकि टैक्स बेस बढ़ाना। मेरा पहला सवाल जो मैंने आपसे कहा कि जो लोगों का आरोप है कि अगर आप इस तरह से आप देते रहेंगे फ़ायदा नहीं होगा, आप इसका एक टाइम लिमिट बनाइए, जो रिजर्वेशन के बारे में कहा जा रहा है कि आप इसको पोल्यूट कर रहे हैं, आप इस पर आपको कहीं ना कहीं एक लगाम लगाना पड़ेगा, एक टाइम पीरियड। इस इस बात पर आपका क्या कहना है?
देखिए फुलदा, जब भी खेती किसानी की बात आती है तो आए दिन बिहार, यूपी या पंजाब के किसान जिनसे भी मुलाकात होती है तो वो इस तरह की, इस तरह का कंप्लेन करते हैं वो कि हमारे यहाँ लेबर नहीं मिल रहा खेती के लिए। क्योंकि तो हम पूछ, हम लोग पूछते हैं कि आखिर कारण क्या है। कारण है कि वो लेबर कहीं ना कहीं लेबर अपने रोजगार में, अपने भोजन के तलाश में वो नौकरी करने के लिए उस समय विवश था और वो पंजाब जाते थे या बिहार के गाँव में। अब उनके पास जो फूड सरप्लस हो गया है या आप उनके घर तक जो फूड पहुँचा रहे हैं, तो वो एक तरह से उनमें एक आलसपन आ गया है। इस तरह की बातें उनसे सुनने को मिलती है किसानों से। ये कहीं ना कहीं बात कुछ हद तक सच भी है। इससे खेती किसानी और बाकी जो इंडस्ट्री का काम है, जो ग्रोथ है, वो प्रभावित होता है और लोग दिक्कत में, और लोग धीरे धीरे इस मैकेनिकल ओर जा रहे हैं, मैन पावर धीरे धीरे घट रहा है। आए दिन आप देखेंगे पंजाब में लोग मशीन से सारा काम करने लगे खेती का काम। इसका कारण यही था कि लेबर जो माइग्रेशन था वो वहाँ धीरे धीरे रुक, रुकता रहा। वो इसलिए रुकता रहा कि अब उनके घर में भोजन मिलता रहा, तो वो कुछ काम करना चाहते नहीं। उनकी आवश्यकताएं बहुत कम होती हैं। उनकी आवश्यकताएं होती हैं कि दिन भर का भोजन आप इकट्ठा करो और अच्छे ढंग से रहो, तो वो उनके लिए काफी होता है। लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज और कहना चाहूँगा, दुनिया में भारत अकेला देश नहीं है, भारत तो सबसे अंतिम देश है। दुनिया के कई राष्ट्र हैं जो कि खासकर एजुकेशन और हेल्थ में, उनके यहाँ हेल्थ कार्ड और एजुकेशन कार्ड है, जहाँ की फ्री, वो फ्री सब कुछ देते हैं वो।
यस यस ओबामा केयर अमेरिका में, ओबामा केयर अमेरिका में, हाँ तो ठीक है, बहुत अच्छा।
लेकिन वो एक डेवलप, लेकिन लेकिन वो डेवलप्ड कंट्री है, लेकिन वो डेवलप्ड कंट्री है, लेकिन हम लोग डेवलप्ड कंट्री का कुछ चीज लेके कर रहे हैं जहाँ की हम फिट नहीं बैठ रहे हैं अभी फिलहाल।
अंत, हाँ तो अंत
मामला वही है, तो इसको बड़े दायरे में सोचने की जरूरत है।
नहीं, जो मैंने कहा कि टाइम फ्रेम की बात मैंने कहा कि क्या इसका कोई टाइम फ्रेम रखा जा सकता है कि इसके बाद हम नहीं देंगे?
कोई एक टाइम
देखिए, हर यहाँ बिल्कुल टाइम फ्रेम होना चाहिए, टाइम फ्रेम होना चाहिए और टाइम फ्रेम इसलिए भी नहीं हो, हो पा रही है। बिल्कुल आप जो कह रहे हैं वो टाइम फ्रेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ दिक्कतें ये हैं कि हर पाँच साल के बाद कहीं ना कहीं सरकारें चेंज कर जाती हैं। इच्छा शक्ति, जो बात आज हुई है वो कल जाके वो पीछे रह जाता है, फिर हम एक दिशा में आगे बढ़ नहीं पाते हैं। ये भी यहाँ पर एक ऐसी दिक्कत
अंतिम अंतिम सवाल एक मिनट में कि यस और नो में कि क्या आ, आ, आज भारत इस स्थिति में है कि कह दे सीधा स्टॉप नो नो freebies किसी भी तरह का कोई freebies नहीं या ये हम सब पे रोक है यह अभी स्थिति में हम हैं।
नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि भारत का स्ट्रक्चर एक फेडरल स्ट्रक्चर है और फेडरल स्ट्रक्चर के अलावा यहाँ एक न्यायपालिका भी एक स्तंभ है, यहाँ एक जुडिशियल जुडिशियल बड़ा स्तंभ है, एक पत्रकार है, एक
तो मैं मेरा मेरा समय खत्म हो रहा है और मैं बहुत खुश हूँ और मुझे बहुत बहुत जानकारी मिली राजेश जी से। और मुझे मैं माफी चाहता हूँ अपने ऑडियंस से कि ममता जी ने जो वादा किया था तो शायद उनके साथ वो नेटवर्क उन्होंने फोन किया था कुछ देर पहले कि मैं थोड़ा लेट हो जाऊँगी क्योंकि मेरे सोसाइटी में कुछ काम चल रहा है नेटवर्क का इशू है इसलिए शायद वो जुड़ नहीं पाएँगी। तो आप मुझे इस पूरे डिस्कशन को क्लोज करना पड़, पड़ रहा है। तो मैं जो देख रहा हूँ जो निष्कर्ष निकल के आया है कि अभी सब्सिडीज को आप इमीडिएटली नो नहीं कर सकते हैं। टैक्स पेयर का कुछ ना कुछ जो ग्रीवांस है वो सही है लेकिन वो जो सोशल वेलफेयर का जो, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उससे भी पीछे नहीं हट सकते हैं। और जो ये पूरा का पूरा जो सब जो जो freebies का डिस्कशन है तो freebies को सब्सिडी से अलग हटा के <coughs> देखने की जरूरत है। और इस पूरे सारे की सारी की सारी पार्टियाँ इससे ग्रसित हैं। कोई भी नहीं कर सकता है कि तुम ये काम कर रहे हो मैं नहीं काम करता हूँ। तो इस डिस्कशन में राजेश जी का बहुत बहुत धन्यवाद मैं देना चाहता हूँ। आए और हमारे दर्शकों से जुड़े और फिर मैं रिक्वेस्ट करूँगा जाते जाते कि आपको फिर जब मैं रिक्वेस्ट करूँ तो प्लीज आप आइए और हमारे साथ जुड़िए।
बिल्कुल
Thank you so much thank you.
thank you thank you.